Hello friends, welcome back to my channel SVneduzone। दोस्तों आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Bihar STET 2023 के Question paper को, जो कि आपका प्रीवियस ईयर का Question paper है। इसमें किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी तक के आपसे, उसके जो है हमने टोटल एक से लेके पचहत्तर तक के यानी कि सेवेंटी फाइव तक के क्वेश्चनों को डिस्कस कर लिया अपनी वीडियो के फर्स्ट पार्ट में, सेकंड पार्ट में और थर्ड पार्ट में। आज जो हम डिस्कशन करने जा रहे हैं हमारा वीडियो का क्या है, फोर्थ पार्ट है, जिसमें हम जो है सेवेंटी सिक्स से लेकर हंड्रेड तक के क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। अभी क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि इसमें जो क्वेश्चन हम डिस्कस कर रहे हैं अभी तक के, उसमें हमने देखा है क्वेश्चन का जो पैटर्न है आपका पूछने का, वो बिहार में किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस तरह के क्वेश्चन आपके जो है बनते हैं। इसके अलावा हमने क्वेश्चन में जो जहाँ जहाँ क्वेश्चनों में एक्सप्लेनेशन की जरूरत पड़ी वहाँ पर हम उसको क्वेश्चन को एक्सप्लेन भी करते हुए चले हैं, साथ ही जो है उनके बाकी ऑप्शनों को भी समझते हुए चलें। इस तरह से कुछ जो है आज की भी वीडियो में हम जो है देखेंगे, जहां पर हमको ज़रूरत होगी वहां पर हम एक्सप्लेनेशन के साथ साथ उसके बाकी ऑप्शन को भी देखते हुए चलेंगे चलेंगे। आ, दोस्तों आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, अगर वीडियो को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाली जितनी भी वीडियोज़ है उसकी नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। फिलहाल आप जो क्वेश्चन है उसको हम देखते हैं। हमारा क्वेश्चन जो है वो है seventy six number question number seventy six question में पूछा गया आपसे, पाठ्यचर्या नियोजन उप प्रणाली का वह का जो है एक भाग है, क्या भाग है आपको ये बताना। अब यहाँ पर पहले आप क्वेश्चन को समझ लीजिए, क्वेश्चन में पूछा क्या गया। अगर क्वेश्चन आपको क्लियर है तो आप आंसर बहुत आसानी से दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपसे पूछा गया पाठ्यचर्या नियोजन यानी कि लेसन प्लानिंग की बात की है। लेसन प्लानिंग जो उप प्रणाली का एक भाग है, क्या भाग है आपके, शैक्षिक प्रबंधन है, शैक्षिक सुविधाएं हैं, शैक्षिक संचार है या फिर शैक्षिक गतिविधि है। तो ये क्या है आपकी शैक्षिक सुविधाएँ होती हैं जो आपके ऑप्शन नंबर बी में दिया गया है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है सेवेंटी सेवन, वहाँ आपसे पूछा गया है वह जानकारी जो एक संचारकर्ता अपने दर्शकों द्वारा प्राप्त करना, समझना और स्वीकार करना चाहता है। एक संदेश हो सकता है, एक्शन हो सकता है, राय हो सकता है या व्यवहार हो सकता है। तो देखिए जो संचारकर्ता होता है अपने दर्शकों द्वारा जो प्राप्त करना चाहता है या समझना चाहता है, स्वीकार करना, वो क्या होता है, एक संदेश को, को समझना चाहता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी आपका एक्शन जो है, राय और व्यवहार, इस इससे आपका इसका कोई जो है आंसर मतलब ऑप्शन करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, यहाँ पर आपसे पूछा गया है ए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट में आपसे पूछा गया उच्च शिक्षा में अब भी दबदबा है किस चीज़ का है, हिंदी का है, सार और सिद्धांतिक का है, पर्यावरण अनुकूलन का है या फिर जो है शिक्षक उन्मुख का है। तो उच्च जो है आपका हायर एजुकेशन, उसमें क्या है आपका सार और सिद्धांत का जो है अभी भी दबदबा है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका सही आंसर हो जाएगा। सेवेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन हमारा है विस्तार शिक्षा है अनौपचारिक शिक्षा, गैर औपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा, उपयुक्त सभी। तो देखिए यहाँ पर विस्तार शिक्षा, विस्तार शिक्षा आप समझ रहे होंगे, यानी कि आपसे पूछा गया प्रसार शिक्षा क्या है या फिर आप कह सकते हैं एक्सटेंशन एजुकेशन क्या है, वो औपचारिक होती है, अनौपचारिक होती है या फिर जो आपकी गैर औपचारिक। देखिए ऑप्शन जो दिया गया अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे जो प्रसार शिक्षा होती है वो क्या होती है, अनौपचारिक होती है, और अनौपचारिक को ही हम गैर औपचारिक के नाम से भी जानते हैं, यानी कि इंग्लिश में अगर देखेंगे तो आप इसे क्या कहते हैं, नॉन फॉर्मल जो है एजुकेशन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर दो ऑप्शन जो आपके स्टार्टिंग में दिए गए वो दोनों ही ऑप्शन क्या है आपके एक ही हैं, लेकिन उन्होंने हिंदी में दोनों को अलग अलग लिख दिया, जबकि दोनों का ही मतलब क्या है, सेम है। लेकिन अगर बिहार के आंसर की, की हम बात करते हैं तो बिहार में जो आंसर की में करेक्ट माना गया वो केवल आपके जो है ऑप्शन नंबर बी को करेक्ट माना गया है, जबकि इंग्लिश में दोनों ही जो है एक आपके सेम चीज़ें लिखी गई हैं कि नॉन फॉर्मल एजुकेशन, और दोनों ही ऑप्शन में नॉन फॉर्मल के फॉर्मल एजुकेशन देने के बावजूद भी जो है इन्होंने ऑप्शन नंबर बी को क्या है करेक्ट मान लिया है। जबकि आपका ऑप्शन नंबर अगर ए कोई लगा था तो भी आपका करेक्ट होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि दोनों का मतलब क्या है आपका एक है। फिलहाल जो भी आपका यहाँ बिहार आंसर की में आंसर दिया गया मैं आपको वो आंसर यहाँ पर बताते हुए चल रही हूँ। अगला क्वेश्चन हमारा है एट्टी नंबर क्वेश्चन नंबर, वहाँ इसमें भी आपसे एक्सटेंशन के बारे में पूछा गया, विस्तार ला रहा है, क्या ला रहा है, शैक्षिक परिवर्तन ला रहा है, वांछनीय परिवर्तन ला रहा है, अवांछनीय परिवर्तन ला रहा है, या उपयुक्त सभी ला रहा है। तो ये क्या ला रहा है, आपका विस्तार ला रहा, वो ला रहा आपका वांछनीय परिवर्तन। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एट्टी वन क्वेश्चन नंबर हमारा है, वे साधन जो व्यक्तियों को सुनकर सीखने में मदद कर, करते हैं कहलाते हैं, गतिविधि सहायक कहलाते हैं, श्रम श्रम सामग्री कहलाते हैं, या फिर दृश्य सामग्री कहलाते हैं, या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं कहलाता। तो हम जानते हैं यहाँ पर जो आपकी सुन सुनकर सीखने में मदद करता है वो क्या करता है, आपका श्रवण सामग्री जो है करती है। पर जो है सिर्फ सुनने की बात की, सुन के जिससे हम सीखते हैं तो वो क्या किस तरह की होती है सामग्री, श्रवण सामग्री होती है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। जबकि दृश्य सामग्री में हम सिर्फ देख कर जो है सीखते हैं, और जो है श्रवण दृश्य सामग्री जो होती है उसमें क्या होता है, हम सुनकर और देखकर दोनों से समझते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है 82 क्वेश्चन नंबर 82 में पूछा गया आपसे, चित्रकारी या फोटोग्राफी द्वारा किया गया निरूपण जो किसी वस्तु वास्तु का, यहाँ वस्तु होगा, वस्तु का सटीक विचार देता है उसे डैश कहा जाता है। फ्लैश कार्ड कहा जाता है, चित्र कहा जाता है, मॉडल कहा जाता है, कठपुतली कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन पे आपको फोकस करना, क्वेश्चन में आपसे सिर्फ चित्रकारी या फोटोग्राफी की बात की है। चित्रकारी और फोटोग्राफी द्वारा जो निरूपण किया जाता है उससे किसी वस्तु के सटीक विचार के हम जो है सटीक विचार देता है उसे हम क्या कहते हैं, तो उसे हम चित्र कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। फ्लैश कार्ड और मॉडल और कठपुतली में जो है आपका चित्रकारी और फोटोग्राफी का जो है नहीं होता, इसलिए ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है 83 क्वेश्चन नंबर, इसमें पूछा गया आपसे ग्रामीण विकास कार्यक्रम का उद्देश्य है। क्या उद्देश्य होता है ग्रामीण विकास कार्यक्रम का? खेत, घर और ग्राम समुदाय का विकास करना। तो ये आपका ऑप्शन क्या होगा, सही है। फिलहाल हम आगे भी क्वेश्चन देख ऑप्शन देखते हैं। अगला ऑप्शन जो हमारा दे रहा है ग्रामीण को अपने प्रयासों से सुधारना, ये भी आपका सही बात है। फिर इसके बाद है ऑप्शन नंबर सी, उसमें पूछा कहा गया आपसे ग्रामीणों के स्वास्थ्य और शिक्षा की स्थिति में सुधार करना। लास्ट ऑप्शन जो दे रखा वो दे रखा आपका उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर देखिए जो ऊपर के तीन ऑप्शन थे वो तीनों ऑप्शन आपके जो है ग्राम विकास कार्यक्रम का उद्देश्य होता है। तो आपका लास्ट जो ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। उपयुक्त सभी वाला ऑप्शन हमारा क्या होगा, सही होगा।
84 नंबर क्वेश्चन आपका है, यहाँ पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सी योजना ग्रामीण उत्थान के लिए नहीं है। अच्छा, नहीं है पूछा गया, ये ध्यान रखना है आपको। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए, अब चारों ऑप्शन आप देख लीजिए क्या क्या दे रखे हैं। पहले में आपका एस एस वाई दे रखा है, M N R E G A दे रखा है, थर्ड ऑप्शन में आपका जो है P M G S Y दे रखा, D D U G K Y दे रखा। अच्छा, यहाँ पर आपको सबके फुल फॉर्म पता होना चाहिए। अगर फुल फॉर्म आपको पता तो आप इसके आंसर को आप बहुत आसानी से दे सकते हैं, इसलिए ये जो है ध्यान रखिएगा इसका फुल फॉर्म भी क्या क्या होता है, इसको भी आप जो है जो है ये सर्च करके याद कर लीजिएगा। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हो सकता है इस बार आपसे ये पूछा है कि यहाँ पर क्या कहते हैं जो है ग्रामीण उत्थान के लिए जो है कार्यक्रम नहीं है, योजना नहीं है, अगले बार आपसे इनमें से किसी का फुल फॉर्म भी पूछा सकता है। तो जो 2024 यानी जून में होने वाला आपका पेपर है, फिलहाल इसका जो आंसर आपका सही है वो क्या है, ऑप्शन नंबर ए सही है, S S Y. Eighty five number question हमारा है, एक प्रसार कार्यकर्ता के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति नर्सरिंग या फिर अनौपचारिक नेतृत्व चयनित करने में उपयोगी सिद्ध होगी? निष्पादन परीक्षण, समाज नीति परीक्षण, समाज नीति या फिर साक्षात्कार या फिर आपका कार्य साधक दक्षता परीक्षण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका समाज नीति, ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर हमारा 86 है, लोग विकास कार्यक्रम को जल्दी अपनाते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया जो लोग होते हैं वो विकास कार्यक्रम को जल्दी अपनाते हैं। कंडीशन आपको दी गई जब उन्हें इस काम के लिए पैसे दिए जाते हैं या फिर जब दूसरे व्यक्ति उन्हें बताते हैं या फिर वो जो है इस विकास कार्यक्रम को तब अपनाते हैं जब उन्हें आवश्यकता की अनुभूति होती है और या फिर आपका जब उन्हें मजबूर किया जाता है। तो देखिए मजबूर किया जाता है ये तो बिल्कुल भी आपका करेक्ट नहीं होगा, ये हम सभी जानते हैं कि ये बिल्कुल भी आपका करेक्ट नहीं है। बाकी जो आपके ऑप्शन बचे हैं अगर आप इन ऑप्शन में देखते हैं तो आपका सबसे सही सटीक आंसर जो आपका है वो क्या है, जब उन्हें आवश्यकता की अनुभूति होती है। हम कोई भी चीज़ तभी जो है आ, आ, जो है एक्सेप्ट करते हैं जब हमें उसकी क्या होती है ज़रूरत होती है या फिर हमको लगता है कि उसकी हमें अब नीड है। तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब उन्हें आवश्यकता की अनुभूति होती तभी क्या होते हैं लोग जो है विकास कार्यक्रमों को जल्दी अपनाते हैं। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एट्टी सेवन क्वेश्चन नंबर हमारा है, सहभागी ग्रामीण सहभागी ग्रामीण मूल्यांकन की अवधारणा द्वारा शुरू की गई थी। अब ये बताना है सहभागी जो ग्रामीण मूल्यांकन है वो किसके द्वारा जो है ये अवधारणा किसके द्वारा दी गई है, रॉबर्ट चैम्बर्स के द्वारा, पी सामानाथन के द्वारा या फिर ए एस संधू के द्वारा या फिर ओ पी धामा के द्वारा। तो ये जो धारणा दी गई है वो किस किस किसने दी है, आपकी रॉबर्ट चैम्बर्स ने दी। ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका करेक्ट आंसर है। 88 क्वेश्चन नंबर हमारा, डैश एक व्यक्ति का अपने मृत भाई की निसंतान विधवा के साथ विवाह है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को थोड़ा समझिए। क्वेश्चन में पूछा ये गया है आपसे कि एक व्यक्ति का जो है अपने मृत भाई, जिसका जो है भाई मृत हो चुका है और उसकी एक विधवा है जिसकी कोई संतान नहीं है, अगर उसके साथ उसका विवाह होता है तो ऐसे विवाह को आप क्या कहोगे, लेविरेट कहोगे, सोरोरेट कहोगे या फिर सोरोसल पॉलीगाइनी कहोगे या फिर पॉलीगानी कहोगे। तो इस तरह के विवाह जो होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, लेविरेट कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका करेक्ट हो जाएगा।
एटी नाइन क्वेश्चन हमारा है, संयुक्त परिवार में रहकर जो बातें सीखी जाती हैं, आपको बताना है कौन सी बातें सीखी जाती हैं, यानी कि जो बच्चा है वो क्या आप क्या कौन सी बातें सीख सकता है। ऑप्शन नंबर आपको दिए रखे हैं। पहले ऑप्शन दिया गया बच्चे बड़ों से अच्छे संस्कार सीखते हैं, बच्चे जिद्दी होना जो हो, होना है सीखते हैं, या फिर बच्चे दूसरों के साथ बातें साझा करना सीखते हैं। अब हमारे ऑप्शन जो दे रखे हैं वो दे रखा सिर्फ एक सही है ऑप्शन नंबर वन में, और बी में आपका दिया है सिर्फ एक और दो सही है, या फिर आपका ऑप्शन नंबर सी में बोला गया है आपका एक और तीन सही है, या फिर उपयुक्त में से एक से अधिक अधिक इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जो है आपका सही आंसर जो हो जाएगा, देखिए संयुक्त परिवार में रहकर जो बातें सीखी जाती हो क्या बच्चे जो है बड़ों से जो है अच्छे संस्कार सीखते हैं और जो है दूसरों के साथ बातों को साझा करना सीखते हैं। तो उस जो है इसके अकॉर्डिंग आपका ऑप्शन जो सही होगा वो क्या हो जाएगा, सी नंबर आपका ऑप्शन, यानी कि पहला और तीसरा जो है करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी हमारा है, वैवाहिक संघर्ष में ये घटनाएं शामिल है। कौन सी घटनाएं शामिल है आपको ये बताना है, किसमें, वैवाहिक संघर्ष में। ऑप्शन जो ए दे रखा उसमें दे रखा खुशी, सुलह करना, कड़वा या फिर गुस्सैल, या फिर समझौतावादी। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा आपका क्या होगा, कड़वा एवं गुस्सैल। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका करेक्ट आंसर है। 91 में आपसे पूछा गया है सकारात्मक पालन पोषण निम्नलिखित में से किस तरीके से मदद करता है। ब, बच्चे का अल्प विकास करता है, बच्चे की वृद्धि और विकास करता है, या फिर कक्षा में असफलता, या फिर शिक्षा में असफल। तो देखिए यहाँ पर जो सकारात्मक अगर लालन पोषण की बात की जाए तो क्या होता है, ये किस तरीके की मदद करता है, बच्चे की जो वृद्धि और विकास है उसमें मदद करता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 92 नंबर क्वेश्चन हमारा है, जब संतान को पिता का नाम विरासत में मिलता है तो परिवार कहलाता है। संतान को जो है पिता का नाम विरासत में मिल रहा है। हमने जो है पढ़ा था पितृसत्तात्मक, मातृसत्तात्मक, ये जो है हमने पढ़ रखे हैं जो है जब पढ़ा था तो वहाँ पर अभी ऑप्शन फिलहाल हम देखते हैं। ऑप्शन में जो पूछ दिया गया है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका दिया गया एक संरक्षक, वैवाहिक, पितृवंशी या फिर पितृसत्तात्मक। तो देखिए यहाँ जो बिहार गवर्नमेंट ने अपनी आंसर की में जारी किया उसमें उन्होंने एक रक्षक संरक्षक जो है ऑप्शन को सही माना है, जबकि इस क्वेश्चन का अगर हम बात करते हैं तो आपका पितृसत्तात्मक जो है सही आंसर होना चाहिए, लेकिन जो वहाँ की गवर्नमेंट ने माना है यानी कि उन बिहार के स्टेट का जो आंसर की जारी हुआ उसमें जो आंसर बताया गया मैं आपको वो आंसर बता रही हूँ, वो आंसर आपका क्या है, एक संरक्षक है। जबकि हम अच्छे से जानते हैं अगर पिता के नाम से जो है जो है वंश आगे बढ़ता है तो उसे हम पितृवंशी या पितृसत्तात्मक कहते हैं, अगर माँ के नाम से होता है तो मातृसत्तात्मक या मातृवंशी कहते हैं कहते हैं। लेकिन यहाँ पर जो आंसर है आपका वो क्या है, एक रक्षक है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका करेक्ट आंसर है।
नाइन्टी थ्री क्वेश्चन नंबर में कपल्स के बीच झगड़े को कैसे सुलझाया जा सकता है? यहाँ बताना है कि कपल के बीच में जो झगड़े उन्हें कैसे सुलझाया जा सकता है। अलग रहकर, एक दूसरे के साथ गुणवत्तापूर्ण समय बिताकर, अहंकार प्रदर्शित कर या फिर आपस में बहस कर। तो इसे कैसे सुलझाया जा सकता है? एक दूसरे के साथ गुणवत्तापूर्ण जो है समय बिताकर। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नाइन्टी फोर नंबर क्वेश्चन जो है उसमें पूछा गया आपसे, प्राचीन भारत के दौरान युवा लड़कियों की शिक्षा, युवा लड़कियों की शिक्षा को एक महत्वपूर्ण योग्यता माना जाता था। समाज, विवाह, समुदाय या धार्मिक कर्तव्य को। तो विवाह जो था उसको जो है आपका प्राचीन भारत के दौरान युवा लड़कियों की शिक्षा का एक महत्वपूर्ण योगदान माना जाता था। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 95 नंबर क्वेश्चन है आपका, समाज में महिलाओं की कमजोर स्थिति किसके कारण है? दहेज के कारण है, पर्दा के कारण है, निरीक्षण के कारण है या उपयुक्त में से सभी। तो ये क्या है आपके तीनों ही ऑप्शन आपके सही हैं, तो हम उपयुक्त सभी के साथ जाएंगे। ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 96 क्वेश्चन हमारा है, ऐतिहासिक रूप से एक बुजुर्ग की स्थिति किससे संबंधित थी? स्वास्थ्य से, संपत्ति से, कार्य क्षमता से या फिर बुद्धि से। तो किससे संबंधित है? आपकी संपत्ति जो है संबंधित है। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 97 क्वेश्चन नंबर हमारा है, कोई मानसिक रूप से बीमार व्यक्ति है यदि वह चिंतित है, अवसाद और प्रसन्नता के बीच मूड में उतार चढ़ाव होता है या फिर अत्यधिक खुश होना या फिर अत्यधिक बातूनी होना। तो कोई भी व्यक्ति जो है मानसिक रूप से बीमार तब माना जाता है जब वो अवसाद या प्रसन्नता के बीच में उसके मूड में क्या होता है, जो है उतार चढ़ाव होता रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। 98 नंबर क्वेश्चन हमारा है, कौन एक मानसिक रो, रोग है? डाउन सिंड्रोम है, फेनाल कैटोन्यूरिया है या फिर स्कर्वी है या फिर रिकेट्स है। तो देखिए स्कर्वी और रिकेट्स तो जो है आपका किसी तरह से जो है कोई मानसिक रोग नहीं है, बल्कि एक बीमारी है जो कि आपकी विटामिन सी की कमी से स्कर्वी होता है, विटामिन डी की कमी से आपका रिकेट्स होता है। तो ये जो है आपका नहीं होगा। अब बचे आपके दो, दोनों में से अगर देखा जाए तो मानसिक जो रोग है वो आपका क्या है? डाउन सिंड्रोम है। ऑप्शन नंबर ए क्या है आपका? इसका करेक्ट आंसर है। डाउन सिंड्रोम जो होता है वो क्यों होता है आपका? जो हमारे गुणसूत्र होते हैं, आप जानते हो हमारे गुणसूत्रों की संख्या जो क्या होती है वो आपकी फोर्टी सिक्स होती है। फोर्टी सिक्स में आपकी अगर बात करें तो हमारे जो एक, इसमें जो है तेईस जोड़े जो होते हैं वो गुणसूत्र जोड़ों के रूप में होते हैं। इसमें जो इक्कीसवां जोड़ा आपका होता है वो क्या होता है, उस इक्कीसवें जोड़े के जो कोशिकाएं होती हैं गुणसूत्रों की वो क्या होती है, असमान रूप से विभाजित होने के कारण जो ये डाउन सिंड्रोम्स की आपकी जो है प्रॉब्लम्स जो है क्रिएट होते हैं, जिसकी वजह से बच्चा क्या होता है मानसिक रूप से अगर बोलें तो उसके बुद्धि का जो विकास होता है वो सही तरीके से नहीं हो जा हो पाता है। तो ये मानसिक रोग में जो है आपका क्या माना गया, डाउन सिंड्रोम को माना गया। तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नाइन्टी नाइन क्वेश्चन हमारा है, मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के उपाय हैं मनोचिकित्सा, परामर्श, निर्देशन, ए और बी दोनों। तो देखिए यहाँ पर जो है मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं के अगर इलाज की बात करें तो मनोचिकित्सक या परामर्श दोनों ही जो है आपके सही होंगे, तो इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी क्या करेंगे, करेक्ट करेंगे। ऑप्शन डी इसका जो है सही आंसर, ए और बी दोनों। इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, पूछा गया है आपसे लास्ट क्वेश्चन में, जो कि क्वेश्चन नंबर हमारा है हंड्रेड। यदि कोई पक्ष पीड़ित है तो माना जाता है कि उसके पास विवाह संपन्न करने हेतु मानसिक क्षमता नहीं है। मन का अस्वस्थ होना, मानसिक विकार होना, पागलपन या मिर्गी या फिर उपयुक्त सभी। तो कोई भी व्यक्ति जो मतलब ये यदि कोई पक्ष पीड़ित है तो, तो माना जाता है ये जो चारों ऑप्शन दिए गए इन चारों ऑप्शन में जो आपका उपयुक्त सही होगा वो क्या है आपका सही है कि विवाह, उनके पास विवाह संपन्न करने हेतु मानसिक क्षमता नहीं है। अगर वो मानसिक अस्वस्थ है तब भी, मानसिक विकार है तब भी, पागलपन या मिर्गी है तब भी, तो उपयुक्त सभी क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाए। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लीजिएगा। Thank you.